हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गौतम और आप देख रहे हैं youlikeelectronics। और दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको कैबिनेट के बारे में बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे जो मैंने आज कैबिनेट का जो कलेक्शन किया है, ये छोटे वाले कैबिनेट है। तो सभी कैबिनेट को मैं आपको ओपन करके दिखाऊंगा और किस कैबिनेट का क्या साइज है, कितना वजन है, सभी मैं आपको बताऊंगा। क्योंकि आप वजन से एक अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो कैबिनेट है उसका क्या क्वालिटी है। इसका परचेस लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सबसे पहले मैं यहाँ पे एक छोटा सा कैबिनेट है उसको मैं दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पे देखिए, ये जो हमारा कैबिनेट है दोस्तों, इसका पहले मॉडल नंबर मैं यहाँ पे बता देता हूँ। ये हमारा एस ई एक सौ चौंतीस है। इसमें दो टाइप के आते हैं, फ्रंट में सेम ही रहेगा। ये जो आप इसका लेंथ देख रहे हैं ये इसका कम है, उसका लेंथ ज़्यादा रहेगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं एक सौ चौंतीस मॉडल ये भी है और एक सौ चौंतीस मॉडल ये भी है। तो ये छोटा में है, वो इतना बड़ा में आ जाएगा। तो यहाँ पे मैं इसका डायमेंशन के बारे में बात करूँ तो सबसे पहले मैं यहाँ पे आपको इसका हाइट आप देखिए कितना है। इसका हाइट दो इंची है, आप इधर से भी देख सकते हैं। यहाँ पे दो इंच इसका हाइट है। इसका लेंथ आप यहाँ पे देख सकते हैं इस प्रकार से साढ़े तीन इंच इसका मान सकते हैं। अगर यहाँ पे विड्थ की बात करें तो ये सात इंच है। तो ये इस प्रकार का हमारा कैबिनेट है और इसमें आपको एसेसरीज भी मिलते हैं। जैसे यहाँ पे पोटेंशियोमीटर का जो नॉब होता है वो मिल जाएगा, यहाँ पे स्विच का जो नॉब होता है वो मिल जाएगा। आपको अलग से कोई चीज़ लेने का ज़रूरत नहीं है। आपको यहाँ पे एसेसरीज भी यहाँ पे साथ में मिलता है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ आपको कैबिनेट ही दिया जाता है, इसके साथ जो है आपको एसेसरीज भी दिए जाएंगे। जितने भी कैबिनेट है सभी के साथ मिलेंगे। मैं इसका वजन मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, ये है हमारा तीन सौ चौबीस ग्राम का है। तो आइए इसको साइड में रखते हैं, उसके बाद मैं दूसरे कैबिनेट को देखता हूँ। तो यहाँ पे देखिए, सेम दिखने वाला एक सौ चौंतीस मॉडल का जो है उसी को मैं दिखा देता हूँ सबसे पहले। तो यहाँ पे देखिए, ये फ्रंट में आपको जो है वो सेम ऐसा ही दिखेगा। मैं इसको भी दिखा देता हूँ। देखिए, ये दोनों आपको सेम ही दिखेगा। ये जो दोनों कैबिनेट है दोस्तों, ये दोनों सेम ही है, बस इसका जो लेंथ है उसमें अंतर हो जाता है। यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए, इसमें भी जो है आपको एसेसरीज जो है सभी बॉक्स के अंदर आपको रखे हुए मिलेंगे। यहाँ पे देखिए, ये छोटा है और ये बड़ा है, आप यहाँ पे देख लीजिए। ये बड़ा वाला कैबिनेट में फैन के लिए जगह दिया गया है, क्योंकि ये हमारा बड़ा वाला कैबिनेट है तो इसमें कोई ट्रांजिस्टर वाला भी आप एम्पलीफायर लगा सकते हो। अगर हम इसकी लेंथ की बात करें तो यहाँ पे लगभग ये साढ़े छः इंच का है। बाकी इसका हाइट और विड्थ जो है आपको पता ही होगा। यहाँ पे देख लीजिए, ये सात इंच का है और लेंथ साढ़े छः इंच है और यहाँ पे इसका हाइट वही दो इंच होने वाला है। तो यहाँ पे ये दो इंच का है।
ये हमारा पाँच सौ छप्पन ग्राम का है, समथिंग ये आधा किलो का हमारा ये कैबिनेट है। उसके बाद यहाँ पर मैं ये जो हमारा कैबिनेट है, ये चौदह चौदह कैबिनेट है, इसमें मैंने बहुत सारे एम्पलीफायर असेंबल किए हैं। देखिए मैं इसको ओपन करके दिखा देता हूँ। इसके बैक साइड में आपको फ़ैन के लिए जगह मिल जाता है, बाकी यहाँ पे कटिंग जो है एसी डीसी वायर के लिए यहाँ पे मिल जाता है, स्पीकर के लिए। ये कैबिनेट के अंदर आपको जो है इसका फ्रंट डायल मिल जाता है। यहाँ पे आप देख लीजिए, मैं खोल के ही दिखा देता हूँ ताकि आपको अच्छे तरीका से इसका पैनल का पता चल सके। देखिए इसी पैकेट के अंदर आपको जो है ये फ्रंट वाला पैनल मिलता है, जिसको डायल भी बोलते हैं। तो फ्रंट वाला पैनल है, इसमें मैंने काफ़ी सारे एम्पलीफायर डिजाइन किए हैं और काफ़ी अच्छे भी इसका रिस्पॉन्स है। तो यहाँ पे एक वॉल्यूम मिल जाता है, पावर बटन मिल जाता है, ऑडियो पैनल के लिए जगह मिल जाता है और यहाँ पे बेस टेबल के लिए जगह मिल जाता है। उसके बाद यहाँ पे देखिए एसेसरीज भी इसमें मिल जाएंगे बेस टेबल के लिए और यहाँ पे वॉल्यूम के लिए, और यहाँ पे स्विच भी मिल जाता है। तो यहाँ पे कुछ इस प्रकार से इस कैबिनेट के साथ आपको ये मिलने वाला है। मैं इसका वजन मैं आपको माप के बता देता हूँ और इसका डायमेंशन भी बता देता हूँ कि इसका जो साइज है क्या होने वाला है। अगर इसकी हाइट की बात करें दोस्तों तो ये हमारा सवा दो इंच के आसपास में या ढाई इंच के आसपास में होने वाला है। ये सवा दो इंच है, यहाँ पे आप देख लीजिए। उसके बाद अगर इसकी विड्थ की बात करें तो ये हमारा लगभग आप सात इंच इसका मान सकते हैं और ऐसे देखिए तो ये सात इंच में हो जाता है। तो आइए मैं इसका वजन माप के आपको दिखा देता हूँ। छः सौ पंचानवे ग्राम का ये हमारा कैबिनेट है। तो इससे आपको अंदाज़ा लग गया होगा कि इस कैबिनेट का जो क्वालिटी है क्या होने वाला है। तो इसको मैं साइड में रख लेता हूँ। उसके बाद मैं यहाँ पे ये जो हमारा बारह बारह कैबिनेट है उसको मैं दिखा देता हूँ। ये जो हमारा बारह बारह मॉडल का ये कैबिनेट है, इसमें भी आपको जो है एसेसरीज मिलेंगे इस बॉक्स के अंदर। उसके बाद इसका जो फ्रंट पैनल है ये कुछ इस प्रकार का है, मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए इसमें आपको कुछ इस प्रकार का डिजाइन मिलते हैं, जो आहूजा टाइप के ब्लूटूथ पैनल आते हैं वो आप यहाँ पे लगा सकते हैं बिग डिस्प्ले में। उसके बाद यहाँ पे आपको volume, balance, power, bass treble के लिए ऑप्शन मिल जाते हैं इस एम्पलीफायर में। बाकी जो साइज मैंने आपको बताए हैं चौदह चौदह कैबिनेट का, सेम साइज इसका भी होने वाला है। मैं आपको एक बार माप के बता देता हूँ। और इसके बैक साइड में भी आपको सेम वही मिलने वाला है फैन के लिए और यहाँ पे स्पीकर और एसी डीसी वायर के लिए। एक बार मैं इसका भी साइज बता देता हूँ, वही साइज होने वाला है सात इंच बाई सात इंच। हाइट में वही आपको सवा दो इंच मिलेगा। अगर वज़न की बात करें तो समथिंग उतना ही वज़न होने वाला है जितना चौदह चौदह कैबिनेट का हुआ था। मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ, देखिए लगभग वो उतना ही है। यहाँ पे छः सौ पंचानवे ग्राम का ये हमारा कैबिनेट है। उसके बाद हम यहाँ देखें तेरह तेरह कैबिनेट है।
तो देखिए, ये जो हमारा तेरह तेरह कैबिनेट है, इसके बैक साइड में आपको वही मिलेंगे, लेकिन इसमें आपको थोड़ा अलग एक ऑप्शन मिलता है। यहाँ पे आरसीए सॉकेट इनपुट के लिए दिया जाता है तो आप इनपुट या आउटपुट दोनों ऑप्शन यूज़ कर सकते हो, जो आपको ज़्यादा यूज़ हो। उसके बाद यहाँ पर मैं इसका डाल दिखा देता हूँ कि इसमें किस प्रकार का होने वाला है। और इसका जो कलर है दोस्तों, ये हमारा पिंक कलर में आता है। तो इसके जो नॉब भी मिलेंगे, वो आपको पिंक कलर के ही मिलेंगे। और यहाँ पे आप डायल में थोड़ा सा डिज़ाइन भी इसमें दिया गया है, आपको स्क्वायर टाइप का आपको इसमें शैडो मिलता होगा, आप देख सकते हैं यहाँ पे। शायद आपको पता नहीं चल रहा होगा, लेकिन देख सकते हैं यहाँ पे स्क्वायर टाइप के इसमें आपको डिज़ाइन मिलने वाला है। और आपको यहाँ पे जो ऑप्शन मिलने वाला है, volume, balance, power, audio panel और बेस ट्रेबल के लिए यहाँ पे ये कटिंग मिल जाता है। और इसमें जो पोटेंशियोमीटर के लिए जो हमारा एसेसरीज है, ये नॉब है, स्विच है, ये सभी पिंक कलर में ही होने वाला है। जो यहाँ पे पिंक कलर के डिज़ाइन दिया गया है, उसी प्रकार से इसका मैचिंग इसमें दिया गया है। अगर साइज़ की बात करें तो वही आपको सात बाई सात और सवा दो इंच का इसका साइज़ होने वाला है। अगर वज़न की बात करें तो वही लगभग 700 ग्राम के आसपास में होने वाला है। तो मैं आपको एक बार इसका वज़न भी दिखा देता हूँ। देखिए, इसका वज़न भी जो है उतना ही होने वाला है जितना पहले वाला का था। यहाँ पे ये टोटल 700 ग्राम का है, उससे लगभग ये 50 ग्राम ज़्यादा ही है। उसके बाद मैं लास्ट में एक कैबिनेट दिखा रहा हूँ, ये आप देख सकते हैं, ये थोड़ा बड़ा कैबिनेट है। ये जो हमारा कैबिनेट है कुछ इस प्रकार का है और इसका साइज़ भी मैं आपको बताऊंगा। तो यहाँ पे आप इस कैबिनेट को देख लीजिए। इसके बैक साइड में आपको स्पीकर सॉकेट, लाइन इनपुट या आउटपुट आप जो भी यूज करना चाहते हो लगा सकते हो। 12 वोल्ट के लिए यहाँ पे टू पिन वाला सॉकेट लग जाता है। यहाँ पे 220 वोल्ट एसी के लिए, 220 वोल्ट एसी के लिए और एंटीना के लिए यहाँ पे ऑप्शन मिल जाते हैं। और यहाँ पे आपको वेंटिलेशन के लिए कटिंग दोनों साइड मिल जाते हैं, क्योंकि इसमें आप बड़ा एम्पलीफायर भी लगा सकते हो। और इसके अंदर में आप देखिए यहाँ पे आपको टोटल एसेसरीज मिलते हैं। और यहाँ पे बहुत अच्छी बात यह है कि यहाँ पे जो मैंने आपको दिखाया है, ये जो 12 वोल्ट बैटरी के लिए ये छोटा वाला जो स्पीकर सॉकेट टाइप का दिखने वाला ये है, ये हर जगह अवेलेबल नहीं होता है, लेकिन इसके साथ ही ये दिया गया है। और इसमें जो जितने भी एसेसरीज हैं ये सभी इसके साथ मिलते हैं। और इसका डायल मैं आपको दिखा देता हूँ कि किस प्रकार का होने वाला है। तो आप इस प्रकार से देख लीजिए कि इसमें ये कुछ इस प्रकार का इसका लुक होने वाला है। यहाँ पे वॉल्यूम मिल जाता है और वॉल्यूम के चारों साइड जो है आपको एक लाइट का ऑप्शन मिल जाता है, आप वो यूज भी कर सकते हो। यहाँ पे बेस, ट्रेबल, ऑडियो पैनल और माइक, पावर सॉकेट और यहाँ पे ऑक्स और डीवीडी का जो सेलेक्टर स्विच होता है वहाँ पे आप लगा सकते हैं। तो आइए मैं इसका डायमेंशन की बात करूँ तो मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ कि इसका डायमेंशन क्या होने वाला है। सबसे पहले यहाँ पे इसका विड्थ देख लीजिए, यहाँ पे ये 9 इंच का है और इसका जो लेंथ है ये 6 इंच का है। और हाइट की बात करें तो यहाँ पे ये 2.5 इंच का होने वाला है। इसका मैं अगर वज़न की बात करूँ तो यहाँ पे मैं आपको वज़न दिखा दूँ कि ये कितना वज़न का है। तो यहाँ पे देखिए ये हमारा जो है 817 ग्राम का ये हमारा कैबिनेट है। ये एक किलो में 200 ग्राम कम है। तो ये बहुत ही हैवी हमारा कैबिनेट है। तो ये हमारा 712 ग्राम का ये हमारा कैबिनेट है। तो इस प्रकार से दोस्तों मैंने जो छोटे छोटे कैबिनेट थे वो मैंने आपको दिखाया है। तो जो भी कैबिनेट आपको चाहिए आपको डिस्क्रिप्शन में भी उसका सारा डिटेल्स मिल जाएगा कि किसका कितना प्राइस है, क्या साइज़ होने वाला है, कहाँ से आपको लेना है, तो आप वहाँ से परचेस कर सकते हैं। तो मैं आशा करता हूँ दोस्तों कि ये जो छोटा छोटा कैबिनेट है आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा। और इसका जो क्वालिटी है दोस्तों आप ऐसे जज नहीं कर सकते हो, जब आप अपने हाथों में इसको लेंगे तब तो पता चलेगा कि इस कैबिनेट का क्वालिटी क्या है। तो दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।